Hello friends, स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करूंगा कि अगर आपकी छत में आपको क्रैक दिखाई दे रही है तो उसको ठीक कराने का एक सही तरीका क्या होना चाहिए, वो आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। क्योंकि दोस्तों अक्सर मैंने देखा है कि कुछ लोगों की छत में क्रैक आ जाती हैं तो वो घबरा जाते हैं और घबराने के चक्कर में कुछ वो उल्टा सीधा तरीका अपनाते हैं जिसके वो अपने पैसे भी ख़राब करते हैं और दोस्तों उसका कोई समाधान भी नहीं निकल पाता है। तो इस वीडियो में आपसे मैं यही सब बातें करूंगा कि आपको सही तरीका क्या है ये सब ठीक कराने का। सो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक देखना ताकि आप मेरी बात को कहीं समझ सकें। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि छत में क्रैक आना ये भी एक कंस्ट्रक्शन का पार्ट है, ऐसा नहीं कि इसमें एकदम हाइपर हो जाना है। इसके क्या कारण होते हैं वो मैं इस वीडियो में डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, उसके लिए मैंने ऑलरेडी काफ़ी सारी वीडियो डाल रखी हैं। अब बात करेंगे दोस्तों कि अगर आपकी छत में क्रैक दिखाई देती है तो आपको क्या करना है। दोस्तों देखिए क्रैक भी कई तरह की होती है। नॉर्मली दोस्तों एक तो हमारी होती है Hair Crack, यानी कि बहुत ही मामूली क्रैक होती है। ये क्रैक आपको देखने को मिलती है जब आप छत डालने के तुरंत अगले दिन या एक दो दिन बाद आपको दिखाई देती है। दोस्तों ये क्रैक जो होती है आप अगर छत में पानी भरवा कर रख देते हैं तो ऑलमोस्ट ये ख़त्म ही हो जाती हैं, क्योंकि दोस्तों ये हमारे कंक्रीट में पानी सूख जाने के कारण या दोस्तों काफ़ी गर्मी में टेम्परेचर में छत डलने के कारण ये क्रैक देखने को मिलती है। लेकिन दोस्तों इन केस अगर ये आप पानी भरवा देते हैं उसके बाद भी आपको ये क्रैक दिखाई देती है तो फिर क्या करना है। दोस्तों यहाँ पे कुछ लोग क्या करते हैं, जब आप उनकी छत में ये क्रैक दिखती हैं और इन केस आपको छत में डैम्पनेस या पानी टपकने की या सीलन आने के चांसेस होते हैं या दिखाई देती हैं कंडीशन ये सब, तो लोग घबरा के क्या करते हैं कि या तो वो ठेकेदार से बोलते हैं या फिर किसी दुकानदार से बोल देते हैं और वो आ, कोई महंगा सा केमिकल या कोई भी केमिकल उस पर अप्लाई कर देते हैं। जैसे आपको वीडियो में दिख रहा है कि यहाँ पे इसी तरीके से एक साइट पे ये हुआ था, साइट नहीं कह सकते, एक मकान बन रहा था घर के नियर पास, तो वहाँ पे उनको क्रैक दिखी। उन्होंने क्या करा कि एक शॉप से केमिकल ख़रीदा, जैसे कि आपको वीडियो में दिख रहा है, उसको उस पर अप्लाई कर दिया और उसके बाद वो कुछ दिन तक या एक दो बारिश तक कुछ नहीं हुआ, लेकिन उसके बाद फिर से क्रैक आ गई। तो यहाँ पे इन्होंने क्या करा, इनका टाइम भी गया, पैसा भी गया और दोस्तों समाधान भी कुछ नहीं निकला। अब मैं आपको बताऊँगा सही जो तरीका होना चाहिए वो क्या होना चाहिए। दोस्तों देखिए एक तो चीज़ ये है कि Waterproofing भी हमारे कंस्ट्रक्शन का एक हिस्सा होता है। लोग बार उसको बिल्कुल ही अवॉइड करते हैं, उसमें कोई पैसा इन्वेस्ट नहीं करते, बस अब विदाउट Waterproofing क्या कह सकते हैं कि विदाउट मतलब प्रिकॉशन लेके काम करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया सही तरीका हमारा ये होना चाहिए। इनकेस आपकी छत में क्रैक आती है और उसमें ये पानी टपकना या सीलन आने के आप देखते हैं, ये सब चीज़ें अफेक्ट देखते हैं आप, तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों आज के टाइम में हर कंपनी ने अपना केमिकल या Waterproofing के प्रोडक्ट निकाल दिए, चाहे वो एशियन पेंट हो, अल्ट्राटेक हो, डॉक्टर फिक्सिट हो, एक्स वाई जेड। दोस्तों आपको सही तरीका क्या होता है, क्योंकि इसकी भी एक स्पेशलिस्ट लेबर होती है या इनकी मेन पावर होती है, इनका खुद का एक टेक्निकल इंजीनियर होता है। आपको दोस्तों किसी भी कंपनी का आपको ये चीज़ अप्लाई करानी है तो आप नियर पास किसी काउंटर पर विजिट कीजिए या फिर इनके टोल फ्री नंबर पे आप नेट से निकाल सकते हैं, वहाँ पे कांटेक्ट कीजिए। फिर वो लोग आपकी साइट पे आएंगे, विजिट करेंगे, किस तरह की क्रैक है, छोटी क्रैक है, बड़ी क्रैक है, मतलब वो अपने हिसाब से सारी चीज़ें देखेंगे और उसके बाद इसमें क्या इसका तरीका होगा, इसको समाधान करने का क्या सॉल्यूशन रहेगा, ये सारी चीज़ें वो अप्लाई करते हैं। आपकी कॉस्ट भी बता देते हैं और वो दोस्तों कुछ गारंटी भी देते हैं आपको। दोस्तों मेरा जो इस वीडियो में बताने का जो एम था वो यही था, जैसे कि आपको दोस्तों एक वीडियो में फ़ोटो दिख रहा होगा कि ये दोस्तों इन्होंने अप्लाई तो किया है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे केमिकल अप्लाई किया है, लेकिन फिर से उसमें क्रैक दिख रहा है। अब दोस्तों दूसरा फोटो आपको दिख रहा होगा कि पूरी छत में ये यहाँ पे ये अप्लाई किया गया है। तो वो सारी चीज़ें देखते हैं कि इसमें पूरी छत में करने की ज़रूरत है या जहाँ पे हमारे पॉइंट आ रहे हैं वहीं करने की ज़रूरत है। तो ये सारी चीज़ें आप वहाँ से सीख सकते हैं, समझ सकते हैं। और दोस्तों कम पैसे या कह सकते हैं अगर पैसा भी आपका लग रहा है तो सही जगह लग रहा है और उसका आपको समाधान भी मिल रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पे इसके इस रास्ते पे जा सकते हैं इसको ठीक कराने के लिए। तो आई होप आपके साथ भी इस तरह की कोई चीज़ घटना हुई है या आगे ना हो, इसलिए मैंने ये वीडियो बना दी है। इनकेस अगर कोई डाउट है तो कमेंट में टाइप कर सकते हैं। वीडियो अच्छी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें नहीं किया है तो। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो।